तो हेलो दोस्तों दिस इस मियमन शर्मा बैक अगें विट न्यू फ्रेश वीडियो ऑफ टेक्निकल बोपाल यूट्यूब चैनल एं तोड़ेज वीडियो इस वीडियो आपको पूरी एसेसरी इंस्टोलेशन हुई है तो वन जाए वन में आपको सभी चीज बताने वाला हू बहुत ही अच्छी लग रहे है हम लेकुशेल लगला है जúcसेने पाड़ कॉसुटक करो कि बहुत ही रहे हैं यहाँ को अब लिकार करें करो करो बहुत ही ईच्छी लग रहे हैं यहाँ पर बंपर सिय और बिडिंग से व्लिंगर इस साइड DAR से भूइड यूधरा यहाँ बहुत ही अच्छी लग रही है और फ्रंट लुक आप चगाउट करो कितनी प्यारी लग रही है आर्मी का लोगो वहां पर लगा हुआ है यह भी चगाउट कर सकते हो आप इसके साथ अब यहां पर आपका जो रेंड वाईजर्स होते हैं वह इस्टॉल करें जो की बेसिक एस स्पोईलर होता है स्पोईलर हमने इस्टॉलेशन किया है तो आप चेक आउट कर सकते हैं स्पोईलर कितना प्यारा लग रहा है साथ ही साथ में यहां पर क्रोम एलिमेंट प्रोवाइट कर रहे हैं टेल लाइट में क्रोम आपको कंपनी नहीं देती है एक्स्ट्रा आपको करना होता है तो company से भी आपको chrome kit मिल जाती है यहाँ पर आपको high-mounted stop lamp मिल जाएगा अल्टीगा में यह भी black color में आता है तो यह पूरा chrome kit के साथ आता है तो आप देख सकते हो अल्टीगा एंड फीचे में हमने camera भी लगा है यहाँ पर आप दूर गार्स आपको मिल जाएंगे यहाँ पर ही chrome element कितने प्यारे लग रहा है आईए चलते हैं अंदर तो सबसे पहले गाड़ी को करते हैं unlock चलते हैं गाड़ी के अंदर तो interior में भाई अभी थोड़ा सा काम चल रहा है गाड़ी का तो वो चीज हो रही है side panel साप उसको mind मस करना यहाँ पर हमने steering wheel जो होदा है उसको पूरा stitch करा है तो यहाँ पर आप देख सकते हो brown color में and brown क्यों रखा है क्योंकि गाड़ी का पूरा interior उसी type का है यहाँ पर देखो seat covers भी install कर रहे हैं तो seat covers की आप quality देख सकते हो यहाँ पर भी थोड़ा सामने यह coffee color या फिर आपका brown color बोल लो आप वो चीज हमने लगाई है तो इसमें steering wheel cover भी हमने सोचा कि यही चीज अच्छी लगेगी यहाँ पर यहाँ आपको rdga का पूरा instrument cluster मिल जाता है इसके साथ यहाँ पर यह आपका पूरा studio system में वो भी हमने लगाया है steering wheel आपका जो है उसी में जो आपका gear knob है वो भी तेयार हो रही है जो नीचे का कपड़ा आता है gear knob का यहाँ पर यह पूरा आपके back support के लिए हमने seat covers प्रोवाइट करें यह पूरे customized वाले seat covers है तो आप देख सकते हो back support के लिए आपको अच्छा खाथा support मिलने वाला है तो यहाँ पर आप stereo का response भी आपको अगाउट करता देता हूं मतलब quality बहुत ही अच्छी है यहाँ पर and quality wise मेरे को मतलब बहुत ही अच्छी लगी चीज तो बड़ी चीज है इसके साथ आपको जो system मिलता है वो भी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है यहाँ पर आप देख सकते हो seat का response तो यहाँ पर आपको सारे पूरे छे के छे आपको headrest pillow मिल जाएंगे तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी कुषनी है यहाँ पर यह आपका जो handrest होता है यह फिर आपका armrest होता है वो चीज है तो वह भी बहुत ही अच्छी लग रही बैक के लिए बैक में इसमें हमने लगाया है चिकागो का आपका amplifier एंड यह बूफर तो आपका two channel का आपको इसमें एंप देखने को मिल जाएगा wiring अभी हो रही है तो यह आप देख लो चिकागो mobile audio लिखा है यहाँ पर यह पूरा अपना चिकागो का बूफर है तो यह बि system का इसी के साथ अगर वो सामन रखना चाहते हैं तो आराम से अपना easily सामन वगएरा रख सकते हैं तो यह कुछ इसका overall response है आप check out कर सकते हैं यह कुछ इसकी पुरी design है तो इसका पुरा response है यह है एंड इसके साथ यह smart hybrid की बैजिंग इसको कर लेते हैं हम बन एंड स्टार क यहां पर लिखा हुए तो आप शॉप देख लो किस तरीके की है एंड यहां पर यह logo है तो बहुत सारे बहुत सारे नामों से इनको जाना जाता है यह इसमें अर्टिका की बैजिंग रहेगी ब्लू लाइट इसमें रहने वाली है में राज के वक्ति इसमें ब्लू क्रिस्टल क्लियर वाला पुरा व्यू देखने को मिलेगा एंड देखने में ब्लू प्यारी लग रही है आप खुद देख सकते हो इसका रिस्पॉंस और मैं आपको अपनी और से अट नाइट भी रिस्पॉंस बताऊंगा किस तरीके का इसका रहने वाला है रिस्पॉंस तो यहाँ पर आप देख सकते हो भीग जो है इसकी पूरे आपकी जो डूर के साइट का यह पैनल होता है फाइबर वाला इसको निकाल रहा है जिससे वाइरिंग इसकी पूरी दिख जाए एंड वाइरिंग के साथ इसको कपिलर की मदद से पूरा फिट करके यहां पर कुछ इस तरीके से इसको फ्लेस्ट करेंगे तो यहां पर अभी आप देख लो यह कुछ इस तरीके से फिक्स होने वाली यह four doors पे आपके पीछे की जो आपकी बूट होती है उसके लिए नहीं आती है सिर्फ four pieces की आती है यह चेकागो के मुझे इस बूफर की सबसे अच्छी बात यह लगी कि यह आराम से फिट हो जाता है देखो आप कितना space है एंड बिल्कुल ये panel के नीचे बढ़ी है तरीके से buffer एंड जो आपका amp है वो पूरी तरीके से fit हो गया है तो यह मुझे बहुत ही अच्छी लगी चीज तो यहाँ पर matrix DRL भी लगी हुगी है जो कि आपकी floating indicators में work करती है तो यहाँ आप देख सकते हो है एंड इसका मैं आपको अगर response देखा हूँ तो बहुत ही अच्छा है आपको ignition में white color की जलती हुई देखेगी आपकी headlight के उपर एंड अगर आप इसका viewing angle देखो तो बहुत ही अच्छी लगती है level look provide करती है तो यहाँ आप देख सकते हो यह पनी निकालने के बाद किती प्यारी लग रही है देखो आप किता बड़िया लुक आ रहा है और इसी का जो overall look है वो बहुत जादा निखर रहा है तो अभी तो जो पनी है उसको भी हम लगा देते हैं अभी पनी नहीं निकालना है यहाँ पर आप देख सकते हो front door में यह cocoa color का जो आपका या फिर आप बुर लो coffee color में यह पूरा leather finish करवा यह leather आपॉस्टी तो देख सकते हो यह गत्थों के side के panels पर किती अच्छी लग रही है quality आपके सामने है आपकी ice के सामने इसके साथ यहाँ पर आप देखो यह भी है यहाँ पर यह color combination है तो इसी को match करते हुए गाड़ी का पूरा interior रखा हुआ है तो इसी के साथ दोस्तों आप आप सभी को वीडियो में के end to end बढ़िया वाली information मेरी और से मिली होगी इसी के साथ दोस्तों वीडियो करना लाइक वीडियो करना शेयर कमेंट करना अगर आपकी कोई भी क्योड़ी हो मुझे इंस्टाग्राम पर घरूर से फालोगा लेना फुर मोर लेटेस्ट अपडेट्स टेक्निकल वोकाल ओफिशल यूजर नेम आपको नेजर आ रहा होगा इसके साथ दोस्तों मिलेंगे एक और निव फ्रेज में खिल लें टेक्टेर बबाए